बुरे में दरसल 17 दिसंबर को राज्जी में कॉंग्रिस सरकार को दो साल पूरे हो रही है ऐसे में एक तरफ जहां सरकार अपनी उपलब्दियां गिनवाने में व्यस्त है तो वहीं दूसरी तरफ सरकार के ही एक वरिष्ट मंत्री टी एस सिंग देव के एक बयान के बाद मुख्य मंत्री के कारेकाल कितने दिन का होगा इस पर एक नहीं बैस छुड़ गई है 36 गड़ सरकार 17 दिसंबर को 2 साल पूरा कर लेगी हर तरफ सरकार ये बताने में जुटी है कि उसने इन दो सालों में 36 गड़ की जनता के लिए क्या किया है इस बीच बिलासपूर में दो दिन पहले स्वास्ते मंत्री टी एस सिंग देव ने एक बयान दे दिया जिसके बाद प्रदेश में मुख्य मंत्री के कारेकाल पर चरचा शुरू हो गई है दरसल सिंग देव पत्रकार के धाई साल के सवाल पर मुख्य मंत्री की बात करने लगे जबकि पत्रकारों ने मुख्य मंत्री शब्द का जिक्र भी नहीं किया था सिंग देव ने कहा शायद आप मुख्य मंत्री की बात कर रहे हैं परिवर्तन की बात कर रहे हैं उसके बच सिंग देव ने कहा कि किसी की कार्यव दिप फिक्स नहीं होती हमने दो दिन का मुख्य मंत्री भी देखा है और 15 साल का मुख्य मंत्री भी देखा है ये सब आला कमान के हाथों में होता है उन्हेंने कहा कि समय और परिस्तितियों के हिसाब से हाई कमान निर्ने लेत जिसमें पहले ढ़ाई साल भुपेश भागेल मुख्यमंत्री रहेंगे और बाद के ढ़ाई साल में टी एस सिंग देव मुख्यमंत्री रहेंगे हाला कि अधिकारिक रूप से इस बात को कांग्रेस की तरफ से नहीं कहा गया है लेकिन तीन बार 36 गड़ के मुख्यमंत्री रहे रमन सिंग ने कहा कि राहूल कांदी ने कुछ वादा किया होगा इसलिए सिंग देव ऐसा कह रही हैं सिंग देव गंभीर आदमी है और वो जो कहते हैं उसमें वजन होता है वहीं बुपेश सिंग बगेल सिंग देव की बात का विरोध नहीं कर रही हैं बुपेश बगेल ने कहा किसी भी मुख्यमंत्री का कारेकालिस थाई नहीं होता और अभी हाई कमान कहे देगा कि इस्तिफाद देना है तो मरा राज्य पाल के पास जाकर इस्तिफाद दे दूँगा ब्यूरो रिपोर्ट एस पे नाइन नियूज